हेलो दोस्तों, नमस्ते, राम राम। कैसे हैं आप सब? ये देखिए, आज मैं आपको एक बाजू बनाने का तरीका बताऊंगी। तीन से छः साल तक के बच्चे के जो स्वेटर बनाते हैं हम, तो उनमें हम बाजू में कितने फंदे डालते हैं और कैसे यहाँ पर साइड में फंदे बढ़ाते हैं, यहाँ पर हम कितनी सिलाई पे बढ़ाते हैं और फिर उसके बाद यहाँ पर जब हम घटाई करते हैं बाजू की की तो कैसे करते हैं वो। ये देखिए कितनी सुंदर शेप आती है इस तरीके से। और जब हम सिलने के बाद इसमें स्वेटर में इसमें जोड़ेंगे तो इसकी बहुत ही अच्छी फिटिंग आती है। मैं इसकी जोड़ने की वीडियो भी शेयर करूँगी। ये देखिए इसका जो फ्रंट पार्ट है, इसके गले की वीडियो तो मैंने शेयर कर दिया, ऊपर पट्टी का कैसे बनाते हैं और कितने फंदे से ये मैंने बनाया है और कितनी इसकी लेंथ है। इससे पहले जो वीडियो डाली है उसमें मैंने सब बता दिया है, आप देख सकते हैं मेरे चैनल में। आज मैं इसको बाजू डिजाइन, ये बाजू बनाने का तरीका और कितने इसमें मैंने फंदे डाले हैं, ये देखिए इसमें मैंने फोर्टी फंदे डाले हैं, चालीस चालीस फंदे डालने के बाद यहाँ तक इतने बड़े साइज का मैंने बॉर्डर बनाया। जितना भी आपको बॉर्डर बनाना है तीन से छः साल के बच्चे के लिए, बॉर्डर बनाने के बाद जब हम पहली सिलाई बनाते हैं सीधी या किसी कोई डिज़ाइन भी डालते हैं तो सीधी साइड से अगर डिज़ाइन शुरू करना है तो उल्टी साइड में हम इसमें चार से पाँच फंदे बढ़ा लेते हैं, या तो चार फंदे तो हमें कम से कम बढ़ाने चाहिए एकदम बॉर्डर बनाने के बाद। जैसे हमारा बॉर्डर पूरा होता है और अगर हमें कोई डिज़ाइन डालना है तो सीधी सिलाई में डालेंगे, या उल, तो उल्टी सिलाई में हम पहली में ही उनको बढ़ा लें। फिर उसके बाद हमें कम से कम दो इंच बिना फंदे बढ़ाए बनाना होता है यहाँ तक, उस तभी हमारे बाजू की जो शेप है ना वो बड़ी सही आती है, या क्योंकि यहाँ पर बॉर्डर में कम होते हैं। और अगर हम यहीं से तीसरी सिलाई पे बढ़ाएंगे तो यहाँ एकदम बड़ा टाइट टाइट सा लगता है स्वेटर यहाँ पर। तो बॉर्डर ख़त्म होते ही हम पाँच या चार, चार तो कम से कम हम बढ़ाएंगे, पाँच भी बढ़ा सकते हैं। बढ़ाने के बाद इतना हम बनाएंगे बिना फंदे बढ़ाए। फिर उसके बाद हमें चौथी सिलाई पे फंदे बढ़ाने होते हैं, ये देखिए साइड से चौथी सिलाई पर फंदे बढ़ाने के बाद अब ये जो इसका फ्रंट पार्ट है जब मैंने शुरू किया था तो इसमें मैंने जितने फंदे डाले थे उतने ही फंदे मैंने यहाँ पर बनाए थे। आगे बाजू में हम जब बाजू बनाते हैं तो इसमें एट्टी टू फंदे थे इसमें, तो एट्टी टू फंदे ही मैंने यहाँ पर करे थे। एट्टी टू फंदे मैंने यहाँ तक इसमें बना लिए थे। उसके बाद से मैंने ये घट, घटाई करनी शुरू करी थी। और घटाई जब हम कर लेते हैं तो पूरी लेंथ करने के बाद ये जितने स्वेटर की यहाँ पर लेंथ होती है हमारी यहाँ से लगा के और यहाँ तक। उसी हिसाब से हम बाजू की लेंथ को या तो हम बराबर रखते हैं या फिर चार छः सिलाई हम ज़्यादा कर लें। ज़्यादा करने से ये रहता है कि थोड़ी सी बाजू बड़ी बन जाती है, बच्चा एक दो साल ज़्यादा पहन सकता है, नहीं तो फिर बाजू छोटी हो जाती है तो वो फिर इतना अच्छा नहीं लगता। ये तो थोड़ा सा शॉर्ट भी चल जाता है। बाजू की लेंथ अच्छी सी होती है तो वो स्वेटर काफ़ी साल तक पहन लेते हैं बच्चे और हाथ के बने स्वेटर वैसे भी अच्छे ही होते हैं और मेहनत तो लगती है तो थोड़ा सा बड़ा, बड़ी बाजू बना लेते हैं तो स्वेटर काफ़ी सही बनता है। और फिर देखिए, यहाँ तक जैसे मैंने पूरे कर लिए फंदे, फिर जब हम यहाँ की घटाई करते हैं तो यहाँ से हम चार चार फंदे घटाते हैं। चार फंदे इधर घटा लिए, चार फंदे इधर घटा लिए। फिर हर बार हमें यहाँ से चार चार फंदे घटाने होते हैं। यहाँ पर हम चार के बाद तीन दो एक की घटाई नहीं करते। ये मैं मैं अपने, ये मेरा यही तरीका है, मैं इस तरीके से ही घटाती हूँ। चार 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 ही सीधी सिलाई में, चार ही उल्टी सिलाई में। फिर यहाँ पर जब हमारे दस बारह फंदे रह जाते हैं यहाँ पर, फिर उनको हम इकट्ठा घटा देते हैं, ये देखिए। तो उससे हमारे जो बाजू की शेप है बड़ी अच्छी बनती है। और जब अभी स्वेटर ये बन ही रहा है तो पूरा होगा तो इसकी मैं बाजू अटैच कैसे करते हैं, कई कमेंट थे मेरे चैनल पे, बाजू कैसे आप बनाते हैं, कितने फंदे डालते हैं और क्या उसका तरीका होता है। तो जितने भी यहाँ फंदे डालते हैं हम स्वेटर में यहाँ पर, उसके हाफ फंदे हम बाजू में डाल लेते हैं। वो थोड़ा सा साइज देखना होता है बच्चे का बड़े का, हाफ से हम थोड़े से एक दो फंदा कम कर सकते हैं बस। और अभी इसमें मैंने एटी टू डाले थे यहाँ पर, तो इसमें यहाँ जो है चालीस फंदे ही डाले मैंने, फोर्टी। तो उससे देखिए बाजू बिल्कुल सही है और ये बाजू बिल्कुल परफेक्ट बनती है जब हम इस तरीके से बनाते हैं। तो कई कई कमेंट थे मेरे चैनल पे, बाजू में कितने फंदे बनाते हैं तीन से छः साल के बच्चे के लिए। तो जैसे जैसे फिर ये बनेगा मैं उसी तरीके से फिर इसकी वीडियो आगे लेकर आऊँगी, जल्दी ही बनाने की कोशिश करूँगी इसको मैं, क्योंकि काफ़ी कमेंट है इसके गले में कितने फंदे उठाते हैं यहाँ पर। अब ये बैक साइड का इसका कंप्लीट हो जाएगा तो फिर मैं अगली वीडियो इसकी गले की आपको शेयर करूँगी। और मेरा तरीका कैसा लगा आपको बता, आप कमेंट में लिख कर बताना, फंदे बढ़ाने का और यहाँ पर घटाने का। और शेयर कर दिया करें दोस्तों वीडियो को, लाइक करें, कमेंट करके बताएँ कि कैसी लगी आपको वीडियो और बाजू बनाने का तरीका। काफ़ी कमेंट किए थे बहनों ने, तो फिर मैंने ये बनाने के बाद ही, क्योंकि जब हम बनाते हैं फिर वीडियो बड़ी बन जाती है और ये सिंपल ही तरीके से फंदे बढ़ते हैं चौथी सिलाई पे यहाँ पर, तो इसलिए मैंने ये बनाने के बाद ही आपको तरीका बताया है। और आप इससे संबंधित कुछ भी आप पूछ सकते हैं कमेंट करके, मैं फिर अगली वीडियो में उसी तरीके से शेयर कर दूँगी।